मित्रता पर तुलसीदास के दोहे जिन मित्र दुख होहिन दुखारी, तिन्हि विलोकत पातक भारी, निज दुख गिरि सम रज करि जाना, ओ दुख रज मेरु समाना। तुलसीदास जी कहते हैं, जो मित्र के दुख से दुखी नहीं होता है उसे देखने से भी भारी पाप लगता है। अपने पहाड़ समान दुख को धूल के बराबर और मित्र के साधारण धूल समान दुख को सुमेरु पर्वत के समान समझना चाहिए। जिनके अतिमति सहज न आई, ते सटकत हट्ठी करत मिताई। कुपठ निवारि सुपंथ चलावा, गुण प्रगटय अवगुणन ही दुरावा। जिनके स्वभाव में इस प्रकार की बुद्धि न हो, वे मूर्ख केवल जिद करके ही किसी से मित्रता करते हैं। सच्चा मित्र गलत रास्ते पर जाने से रोककर सही रास्ते पर चलाता है और अवगुण छिपाकर केवल गुणों को प्रकट करता। देत लेत मन संक न धरई, बल अनुमान सदा हित करई। विपत्तिकाल कर सद्गुण नेहा, श्रुति कह संत मित्र गुण एहा। मित्र से लेन देन करने में शंका न करे, अपनी शक्ति अनुसार हमेशा मित्र की भलाई करे। वेद के अनुसार संकट के समय वह सौ गुणा स्नेह प्रेम करता है। अच्छे मित्र के यही गुण हैं। आगे कह मृदु वचन बनाई, पाछे अनहित मन कुटिलाई। जाकर चित अहिग सम भाई, अस्कुमित्र परिहरे ही भलाई। जो सामने बना बनाकर मीठा बोलता है और पीछे मन में बुरी भावना रखता है, तथा जिसका मन सांप की चाल के जैसा टेढ़ा है, ऐसे खराब मित्र को त्यागने में ही भलाई है। शत्रु मित्र सुख दुख जग माही, मायाकृत परमार्थ नाही। इस संसार में सभी शत्रु और मित्र तथा सुख और दुख माया झूठे हैं और वस्तुतः वे सब बिल्कुल नहीं हैं। सुर नर मुनि सब कै यह रीति, स्वार्थ लागे करहिन सब प्रीति। तुलसीदास जी कहते हैं, देवता, आदमी, मुनि सबकी यही रीति है कि सब अपने स्वार्थ पूर्ति हेतु ही प्रेम करते। संगति पर tulsidas ji ke dohe. कठिन कुसंग कुपंथ कराला, तिन्ह के वचन बाघ हरि ब्याला। गृह कारज नाना झंझाला, ते अति दुर्गम सैल विसाला। खराब संगति अत्यंत बुरा रास्ता है। उन कुसंगियों के बोल बाघ, सिंह और सांप की भांति है। घर के कामकाज में अनेक झंझट ही बद्धे बिहद्ध विशाल पहाद्ध की तरह है। शुभ अरु अशुभ सलिल सब बही, सुरसरी को अपुनीत न कही। समरथ कहुए नहीं दोष गोसाई, रवि पावक सुरसरी की नाई। तुलसीदास जी कहते हैं, गंगा में पवित्र और अपवित्र सब प्रकार का जल बहता है, परंतु कोई भी गंगा जी को अपवित्र नहीं कहता। सूर्य, आग और गंगा की तरह समर्थ व्यक्ति को कोई दोष नहीं लगाता है। तुलसी देखी सुवेसु भूल हिंग, मूढ़ न चतुर नर सुंदर के किही पेखु बचन, सुधा सम असन अही। हिंदी अर्थ, सुंदर वेशभूषा देखकर मूर्ख ही नहीं चतुर लोग भी धोखा में पड़ जाते हैं। मोर की बोली बहुत प्यारी अमृत जैसा है, परंतु वह भोजन सांप का खाता है।
बड़े सनेह लघुन पर करही, गिरि निज सिरनी सदा तृण धरही, जलधि अगाध मौलि बह फेन, संतत धरनी धरत सिर रेणु। तुलसीदास जी कहते हैं, बड़े लोग छोटों पर प्रेम करते हैं, पहाड़ के सिर में हमेशा घास रहता है, अथाह समुद्र में फेन जमा रहता है एवं धरती के मस्तक पर हमेशा धूल रहता है। बैन तेय बलि जिमि चह कागू, जिमि ससु चाहे नाग अरिभागु, जिमि चह कुशल अकारण कोही, सब संपदा चाहे शिवद्रोही, लोभी लोलुप कल कीर्ति चही, अकलंकता की कामी लही। हिंदी अर्थ, यदि गरुड़ का हिस्सा कौवा और सिंह का हिस्सा खरगोश चाहे, अकारण क्रोध करने वाला अपनी कुशलता और शिव से विरोध करने वाला सब तरह की संपत्ति चाहे, लोभी अच्छी कीर्ति और कामी पुरुष बदनामी और कलंक नहीं चाहे, तो उन सभी की इच्छाएं व्यर्थ हैं। ग्रह भेषज जल पवन पटपाई कुजोग सुजोग, हो को वस्तु सुवस्तु जग लखिन सुलक्षण लोग। हिंदी अर्थ, ग्रह दवाई पानी हवा वस्त्र, ये सब कुसंगति और सुसंगति पाकर संसार में बुरे और अच्छे वस्तु हो जाते हैं। ज्ञानी और समझदार लोग ही इसे जान पाते हैं। को न कुसंगति पाई न साई, रही न नीच मते चतुराई। तुलसीदास जी कहते हैं, खराब संगति से सभी नष्ट हो जाते हैं। नीच लोगों के विचार के अनुसार चलने से चतुराई बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। तात स्वर्ग अपवर्ग सुख धैर्य तुला, एक अंग तूल न ताही सकल मिली जो सुख लव सत्संग से मिलने वाले सुख के बराबर नहीं हो सकता। सुनहु असंतन्ह कैर सुभाऊ, भूलेहु संगति करिय न काऊ, तिन्ह कर संग सदा दुखदाई, जिमि कपिलही घाली हरहाई। हिंदी अर्थ, अब असंतों का गुण सुने, कभी भूलवश भी उनका साथ न करें, उनकी संगति हमेशा कष्टकारक होता है। खराब जाति की गाय अच्छी दुधारू गाय को अपने साथ रखकर खराब कर देती है। खलन हृदयेन अतिताप विशेषी, जरहिन सदा पर संपत देखी। जहेन कहे नू निंदा सुनहि पराई, हर सहिन मनहुएन परी निधि पाई। हिंदी अर्थ, दुर्जन के हृदय में अत्यधिक संताप रहता है। वे दूसरों को सुखी देखकर जलन अनुभव करते हैं, दूसरों की बुराई सुनकर खुश होते हैं, जैसे कि रास्ते में गिरा खजाना उन्हें मिल गया हो। काम क्रोध मद लोभ परायण, निर्दय कपटी कुटिल मलायन, वैरु अकारण सब काहू सो, जो कर हित अनहित ताहू सो। वे काम क्रोध अहंकार लोभ के अधीन होते हैं। वे निर्दयी छली कपटी एवं पापों के भंडार होते हैं। वे बिना कारण सबसे दुश्मनी रखते हैं। जो भलाई करता है वे उसके साथ भी बुराई ही करते हैं। झूठी लेना झूठी देना, झूठी भोजन झूठ चवेना, बोले ही मधुर बचन जिमि मोरा, खाई महा अति हृदय कठोरा। दुष्ट का लेना देना सब झूठा होता है। उसका नाश्ता भोजन सब झूठ ही होता है, जैसे मोर बहुत मीठा बोलता है, पर उसका दिल इतना कठोर होता है कि वह बहुत विषधर सांप को भी खा जाता है। इसी तरह ऊपर से मीठा बोलने वाले अधिक निर्दयी होते हैं। पर द्रोही पर दार पर धन पर अपवाद ते नर पाए नवर पापमय देह धरे मनुजाद। हिंदी अर्थ, वे दूसरों के द्रोही पराई स्त्री और पराये धन तथा पर निंदा में लीन रहते हैं।
वे पामर और पापयुक्त मनुष्य शरीर में राक्षस होते हैं। लोभन ओरहन लोभी डासन, सिसनोदर नर जमपुर त्रासना, काहू की जौ सुनही बद्धाई, श्वास लेहिन जनु जुड्ढी आई। हिंदी अर्थ, लोभ लालच ही उनका ओढ़ना और विछावन होता है। वे जानवर की तरह भोजन और मैथुन करते हैं। उन्हें यमलोक का डर नहीं होता। किसी की प्रशंसा सुनकर उन्हें मानो बुखार चढ़ जाता है। जब काहू कै देखहीं विपत्ति, सुखी भये मानहुएन जग नृपति। स्वार्थ रथ परिवार विरोधी, लंपट काम लोभ अतिक्रोधी। वे जब दूसरों को विपत्ति में देखते हैं तो इस तरह सुखी होते हैं जैसे वे ही दुनिया के राजा हों। वे अपने स्वार्थ में लीन परिवार के सभी लोगों के विरोधी, काम वासना और लोभ में लंपट एवं अतिक्रोधी होते हैं। मातु पिता गुर विप्र न मानही, आपु गए अरु घालही आनही, करही मोहवस द्रोह परावा, संत संग हरि कथा न भावा। वे माता पिता गुरु ब्राह्मण किसी को नहीं मानते, खुद तो नष्ट रहते ही हैं, दूसरों को भी अपनी संगति से बर्बाद करते हैं, मोह में दूसरों से द्रोह करते हैं। उन्हें संत की संगति और ईश्वर की कथा अच्छी नहीं लगती है।